इस्ट्रेस क्या होता है तो इस्ट्रेस के बिना क्या जिन्दगी पॉसिबल है इस्ट्रेस कितने पकार के होते और इस्ट्रेस होने से कौन सा कौन कौन सा हर्मोन रिलीज होता है और इस्ट्रेस से छूटकाड़ा कैसे मिले हाई फ्रेंस में हुनाजिरा साहिन और आज मैं बह हो देख सकते हैं स्ट्रेस रीलीimiento सेफशोप का हाुमा ड वशेप्ध बनाया गया तो यह जो इस्ट्रेस यानि तर्ह तो थोड़ी सी बैसिक जानकरी होगी संपलीमेंट देने में में भी हसानीच होगी तो मैं थोड़ा से से कौन कौन सा हर्मोन होता है और स्ट्रेस से छुटकाड़ा कैसे मिले तो यह पूरी जानकाड़ी मिलेगी तो वीडियो एंड तक देखते रहे तो इस्ट्रेस के बिना जिन्देगी पॉसिविल है नहीं कितना दिन हम लोग जिन्दा रहेंगे तब तक स्ट्रेस हमारे साथ कDadbb तो इस्ट्रेस कीउछ होती है तनाव किकर इस जब भी कोई काम हमने लगता है हमारे संता से बाहर है तब हमें ओर स्ट्रेस देती है जैसे इस आप इस भाग दौर की टाइम में जितना एक्षाय स्ट्रेस यंग जेनरेशन का इंकम कैसे करें इसका फेशर और या टेंसन बोल सकते हो और जो घर में बढ़े बुज़ूर्ग है अकले पंच से उन लोगों को टेंसन होती है तो यह कही नहीं एक छोटी बरी बात हमें स्ट्रेस देती है यह स्ट्रेस एक फिलिंग है जो हमां महसूस करा दिंग आते हैं तो यह जो बच्चे से मतलब बरोश लेकर बच्चे तक इसमें घिरे हुए है क्या यह इस्ट्रेस से फिलिंग है यह दिमाग खराब कर मतलब दिमाग में भी असर करती है क्यूंकि जैसे हमारे चायरे और चारी और जो सारीरिक बीमारिया हैं जिसके लिए स्ट्रेस को दोसी माना जाता है जैसे दिल की बीमारिया मोटापा थाइरोएड डाइवर्टिस वगड़ा वगड़ा तो जो TENSION लेने से हमारे दिमाग क्या होता है कि खराब सा रहता है जैसे नीद नहीं आना दिमाग ख है conflict और फेशर चेंज यह चार पकार के स्ट्रेस अगर कभी कभी आये तो अलग बात है लेकिन अगर आप रोज रोज चिंता पर डूबे रहते इसके लिए अब कुछ नहीं करते तो इस्ट्रेस अपको दिमाग को खराब नहीं करता है इसके साथ साथ क्या करता है आपका को कुछ तो दिक्कत है तब यह जो हर्मोन रिलीस होता है जैसर कोटिजोल एड्रोनि रिलीज होता है जैसे चुल किया करता है यहिख गार का मत्रा को बराता है जैसे आपको इनरजी मिले जैसे मांके चलिए और को कोई कुटा दोड़ के आ रहा है तो आप भागो के उस सिच्वेशन पर या उसमें आप लड़ोगे इसके लिए आपको तैयार करता है हम लोग चिंता में डूबे रहते हैं इसके लिए अगर हम लोग कुछ नहीं करें क्योंकि चिंता लेने से क्या खतम हो जाएगे तो उसको खतम अगर ना करें तो क्या होता है यह डेली एडरोनिल और कॉर्टीजोल डेली यह सब हर्मोन रिलीज होगा और इसकी वज़ा से हमारे बोड़ी भी हो जाएगे जैसे दिल की विमारी डाइबर्टीस मुटा पा और वगरा वगरा तो देखें स्ट्रेस लेने से क्या-क्य हमारे बॉड़ी पे असर करता है तो ओव यह जो इस्ट्रेसर रिलीप कैसे पाई क्या है यह जो हम लोग टेंशन लेते हैं तो टेंशन कैसे में करें वह पहले हम लोगों को करना है दूसरा जो करना ठोड़ा जो मिलिके साथ थोड़ा टाइम विताना है और उसके साथ-साथ आपने टैबलेट है क्या है पूरा में दिखाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में क्योंकि एक ही वीडियो में इतनी सारी चीज अगर दिखाऊंगी मतलब बोलूंगी तो और साइद इस्किप करके देखेंगे तो यह खतम हो जाएगा मैं जो बताना चाहती हूं तो नेक्स्ट वीडियो में पूरी जानकारी दोंगी इसके लिए क्या करना है यह चैनल को सब्सक्राइब करना है और और शेपशोप के ज्यादा तर पोड़क्ट या सेपशोप नहीं मैं हेल्थ इसके बारे में और भी मतलब जानकारी लाओंगी तो इसके लिए क्या है सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि मैं जो भी वीडियो लाओं तो आप लोगों देखवाएं आपका नोटिफिकसन जाएं और यह वीडियो अगर अच्छा लगा है तो कमंड जरूर कीजिएग है कि एक वीडियो बहुत मेहनत से बनती है और क्या बोलू subscribe कर दिजिए क्या होता है तो इस इस कितू पकार के होते हैं और इस horse होने झाल आवार हो नाइब झाल नाइब